व्रत के लिए अगर आप रेसिपी बना रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या बनाऊं जिसमें बहुत कम मेहनत लगे और आसानी से बन जाए, खाने में टेस्टी हो, पेट भर जाए, तो आपने सही वीडियो क्लिक करा है। आज हम बिना साबूदाना भिगोए, बिना किसी फालतू मेहनत के बहुत ही टेस्टी साबूदाना के वड़े बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक कप साबूदाना लिया है, जिसे एक बर्तन में डाल देना है और आपको लो फ्लेम पर इसे हल्का भूनना है। देखिए, मीडियम साइज़ वाला हमने ये साबूदाना लिया है। साबूदाना को ना जब आप ऐसे थोड़ा सा भून लेंगे ना तो इसमें जो मॉइस्चर होगा वो ख़त्म हो जाएगा और फिर जब आप इसे पीस कर इसका आटा बनाएंगे ना तो एक बारीक आटा तैयार हो जाएगा। अगर आप बिना भूने इसे पीसते हैं ना तो इसके मोटे-मोटे से कण से रह जाते हैं और आटा बारीक नहीं हो पाता। साबूदाना को रोस्ट करने के बाद मैंने इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है और अब इसे एक मिक्सी के जार में डाल दिया है और हम इसे पीस करना इसका एक बारीक पाउडर बनाएंगे। अब इस रेसिपी को और भी टेस्टी मज़ेदार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबालने के बाद ठंडा किया, उसके बाद इन्हें छील लिया है और अब हम आलू को घिस लेंगे। आलू को हाथों से मैश मत कीजिएगा वरना मोटे-मोटे से टुकड़े रह जाएंगे और वो हमें इस रेसिपी में बिल्कुल नहीं चाहिए। तो हमने दोनों ही आलू को अच्छे से घिस लिया है और अब यहाँ इसमें जा रहा है आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इसमें डालेंगे आधा चम्मच सेंधा नमक जो व्रत में खाया जाता है, और ये जा रहा है इसमें आधा चम्मच साबुत ज़ीरा, एक हरी मिर्च बारीक कट करके डाली है, थोड़ा सा डालेंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून भुनी हुई मूंगफली को दरदरा सा पीस कर इसमें डाला है। इससे ना जो वड़े हैं ना उनका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अब जो साबूदाना को पीस कर आटा बनाया था ना वो इसमें डाल देंगे। देखिए, अगर आप व्रत में हरी मिर्च, जीरा या इनमें से कोई भी ऐसी चीज़ जो खाना पसंद नहीं करते हैं उसे स्किप कर सकते हैं, ठीक है। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। हमने उबले हुए आलू डाले हैं ना तो बहुत आसानी से इसी से ये डो बन जाएगा, पानी डालने की ज़रूरत नहीं होगी। अगर आपको लगता है कि डो नहीं बन पा रहा है तो एक से दो चम्मच पानी ऐड कर सकते हैं। अब इस डो को बनाने के बाद हाथों को हल्का सा घी लगाकर चिकना कर लें। इस डो में से थोड़ा सा डो लें और इस तरह थोड़ा प्रेशर लगाते हुए ना इसकी एक ऐसे गोल गोल लोई बनाएं। इसे हल्का सा हाथों से दबाएं और ये देखिए इस तरीके से आपको इसे टिक्की का शेप देना है। बहुत ज़्यादा इसे मोटा नहीं रखना है। सारे वड़े पहले ऐसे बनाकर तैयार कर लें। अब एक पैन में थोड़ा घी गरम किया है और इसमें ना हम ये वड़े डाल देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें फ्राई करने के लिए ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर व्रत में ऑयल नहीं खाते हैं तो मैं इन्हें घी में फ्राई कर रही हूँ। थोड़ी देर एक तरफ से फ्राई होने दें और उसके बाद इन्हें पलट दें और उलट पलट कर अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई करें। ये देखिए वड़े जो है ना बहुत ही अच्छे फ्राई हो रहे हैं। कलर देखिए कितना शानदार आ रहा है। इन्हें देख कर ही भाई मेरे मुंह में पानी आ रहा है। देखिए ज़रूरी नहीं है आपको ये वड़े खाने हैं तो इनके लिए व्रत ही रखना पड़े। बिना व्रत में भी जब भी आपका मन करे ये मज़ेदार से टेस्टी साबूदाने के वड़े इजीली बना सकते हैं। तो हमने वड़ों को अच्छे से फ्राई कर लिया है, इन्हें निकाल लेते हैं और अब हम इन्हें सर्व करेंगे। तो ये जो साबूदाना के वड़े हैं ना, इन्हें आप दही के साथ खा सकते हैं या व्रत वाली हरे धनिए की चटनी के साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो बहुत ही कम समय में, कम सामान के साथ, कम मेहनत में हमने बहुत ही मज़ेदार सी व्रत की टेस्टी रेसिपी बनाकर तैयार कर ली। ये देखिए बाहर से बहुत ही crispy हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें।